हेलो दोस्तों, all in one T T channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आ रही है कॉउंसलिंग से संबंधित। तो दोस्तों, आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। दोस्तों, नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण सूचना जो है जारी की है। दोस्तों देख सकते हैं, कॉउंसलिंग में अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों के लिए अति आवश्यक सूचना। जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है, कॉउंसलिंग नहीं हो पाया है, उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आ रही है। दोस्तों देख सकते हैं कि नालंदा खुला विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2019 के सफल उम्मीदवारों के लिए दिनांक 17 अप्रैल 2019 से 19 अप्रैल 2019 को आयोजित कॉउंसलिंग में कतिपय कारणों से, यानी कि कोई कारण से अनुपस्थित अभ्यर्थी जो है, छात्र हित में ध्यान रखते हुए एक मौका पुनः दिया जा रहा है। यानी कि दोस्तों, अगर आपका कॉउंसलिंग जो है छूट गया है, अगर किन्हीं का कॉउंसलिंग 17 अप्रैल से लेकर 19 अप्रैल के बीच में था और आप लोग जो है किसी न किसी कारण से अगर आप कॉउंसलिंग में भाग नहीं ले पाए हैं, तो दोस्तों आप सभी के लिए एक पुनः से मौका आप लोगों को दिया गया है। तो दोस्तों आप सभी जो है कॉउंसलिंग में अटेंड हो सकते हैं। कॉउंसलिंग में कब जाना है दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि ऐसे अभ्यर्थी दिनांक 21 अप्रैल 2019 को प्रातः 10 बजे से शाम के 6 बजे के बीच में आप लोग जो है ज्ञान भवन में जाकर, जो उत्तर गांधी मैदान पटना में अवस्थित है, यहाँ पे जाके आप जो है कॉउंसलिंग करा सकते हैं। इसके साथ सारे प्रपत्रों के साथ उपस्थित होकर कॉउंसलिंग जो है आप करवा सकते हैं, यानी कि सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाकर आप जो है कॉउंसलिंग करा सकते हैं। वैसे स्टूडेंट जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है, दोस्तों आपको बता दूं, साथ ही दिनांक 17 अप्रैल 2019 से 19 अप्रैल 2019 के वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने कॉउंसलिंग शुल्क पूर्व में जमा नहीं किया है, वे भी जो हैं कॉउंसलिंग फ़ी और सीट एक्सेप्टेंस फ़ी जो 2000 रुपया है, दोनों एक साथ एसबीआई के माध्यम से आप जो है सीईटी बीएड फंड अकाउंट में आप जो है पेमेंट करके आप जो है कॉउंसलिंग में जा सकते हैं। इसके लिए आपके लिए counselling cum seat acceptance fee के लिंक को खोलकर आपको पेमेंट जो है करना होगा। उसके उपरांत कॉउंसलिंग में आप जो है उपस्थित होंगे। दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों को दिनांक 11 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल के बीच में कॉउंसलिंग शुल्क जमा कर दिया है, वे अभ्यर्थी जो है सिर्फ सीट एक्सेप्टेंस फ़ी जो दो हज़ार रुपये है उन्हीं को पे करना है। सिर्फ आपको दो हज़ार रुपये जो है पे करना है और उसके बाद जो है आप लोग जो है कॉउंसलिंग में जा पाएंगे। दोस्तों आप सबसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। दोस्तों मैं बता दूं कि यह अंतिम अवसर है, इसके बाद किसी भी परिस्थिति में कोई अन्य मौका आपको नहीं दिया जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं कि कोई अन्य मौका नहीं दिया जाएगा। दोस्तों ज्ञात हो कि इस अवसर को चूकने पर रिक्त स्थान को मेधा सूची के आधार पर चयनित जो दूसरे अभ्यर्थी हैं उसको आवंटित जो है कर दी जाएगी। यानी कि अगर आप इस बार जो मौका दिया गया है पुनः जिन अभ्यर्थियों को छूट गया है अगर नहीं जाते हैं तो आपके जगह पर किसी और को अलॉट कर दिया जाएगा। इसलिए आप लोग जो हैं जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है तो आप लोग कॉउंसलिंग में जा सकते हैं। कॉउंसलिंग में जाने के लिए क्या-क्या लेकर जाना है, मैट्रिकुलेशन का मूल प्रमाण पत्र, अंक प्रमाण पत्र लेकर आपको जाना है, इंटरमीडिएट का मूल अंक प्रमाण पत्र लेकर जाना है और ओरिजिनल लेकर आपको जाना है, मूल प्रमाण पत्र लेकर जाना है, स्नातक का मूल अंक प्रमाण पत्र लेकर जाना है और मूल प्रमाण पत्र भी आपके साथ उसके साथ लेकर जाना है। अगर अंक प्रमाण पत्र अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है औपबंधिक यानी कि प्रोविजनल ले जा सकते हैं। जो आरक्षण कैटेगरी के कैंडिडेट है उन्हें जाति प्रमाण पत्र लेकर जाना है, निवास लेकर जाना है, निवास प्रमाण पत्र। साथ में पिछड़े वर्ग के जो महिला डब्ल्यू बी सी के चयनित अभ्यर्थी हैं उन सभी को अपना प्रमाण पत्र लेकर जाना है। विकलांग अभ्यर्थियों के जो अभ्यर्थी हैं उनको विकलांगता का सर्टिफिकेट लेकर जाना है। आधार या अन्य कोई फोटो जो है आपको पहचान पत्र के रूप में आपको एक लेकर जाना है। फोटो आप लेकर जाएंगे, आधार जो है वो लेकर जाएंगे, एडमिट कार्ड जो है C E T B Ed 2019 का एडमिट कार्ड, मार्कशीट लेकर जाएंगे, साथ में सारे फोटो स्टेट आप लेकर जाएंगे। फी पेमेंट का जो प्रिंट आउट है आप उसे भी लेकर अपने साथ जाएंगे। तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी के लिए आ रही है। वैसे स्टूडेंट जिन लोगों का कॉउंसलिंग जो है छूट गया है, कॉउंसलिंग में आप जो है जा सकते हैं। जिन लोगों का कॉउंसलिंग जो है 17 अप्रैल से लेकर 19 अप्रैल के बीच में था और बच्चे जो हैं उपस्थित नहीं हो पाए थे, उन्हें पुनः से मौका दिया गया है कि आप सभी जो है शामिल हो सकते हैं, कॉउंसलिंग अपना जो है करा सकते हैं। इसके लिए आपको मतलब कि जो फ़ी रखा गया है आपको पे करना पड़ेगा। साथ में दोस्तों ये अंतिम मौका है, इसके बाद आप लोगों को दोबारा से मौका नहीं मिलेगा। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं Bihar BEd 2019 में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप जो है कॉउंसलिंग अपना करा सकते हैं और एडमिशन दोस्तों आप जो है ले सकते हैं। तो ये अंतिम मौका है और आप सभी जो भी अभ्यर्थी छूट गए हैं उनका कॉउंसलिंग का जो डेट है 21 अप्रैल 2019 को आपको उपस्थित होना है ज्ञान भवन पटना में। और इसका टाइम जो है सुबह के 10 बजे से लेके शाम के 6 बजे के बीच आप किसी भी समय जाएंगे तो आपका जो है कॉउंसलिंग हो जाएगा। और सत्रह चार से लेकर उन्नीस चार के बीच में अगर आप सीट एक्सेप्टेंस फ़ी दो हज़ार रुपया पे नहीं किए हैं तो आप फ़ी पेमेंट कर लेंगे। अगर आप कॉउंसलिंग फ़ी जो अगर आप नहीं पे किए हैं ग्यारह अप्रैल से लेकर पंद्रह अप्रैल के बीच में जो फ़ी पेमेंट करना था अगर नहीं किए हैं तो उसे भी आप पेमेंट करेंगे। अगर दोनों आपका बाकी है तो आप counselling cum seat acceptance fee वाले लिंक पर क्लिक करके आप जो है पेमेंट करेंगे। अगर आप कॉउंसलिंग फ़ी दे चुके हैं लेकिन आप दो हज़ार रुपया सीट एक्सेप्टेंस फ़ी नहीं दिए हैं तो सिर्फ आप दो हज़ार पेमेंट करके आप जो है उसका प्रिंट आउट लेके दोस्तों आप सभी जो है कॉउंसलिंग में जा सकते हैं। दोस्तों ये है आप सभी के लिए बड़ी अपडेट कि वैसे स्टूडेंट जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है आप लोग कॉउंसलिंग करा लें, नहीं तो दोबारा से आपको मौका नहीं दिया जाएगा। और आप जो छूट जाएंगे इसके स्थान पर किसी दूसरे चयनित अभ्यर्थियों का जो है ना कॉउंसलिंग हो जाएगा, उसका एडमिशन उस स्थान पर हो जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी संख्या में अभ्यर्थी जो हैं एब्सेंट हो रहे हैं कॉउंसलिंग में, तो उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण नोटिस है। पहले दिन जो कॉउंसलिंग हुआ था उसमें इकतीस सौ अंठावन अभ्यर्थी पहुंचे थे, दूसरे दिन भी अभ्यर्थी जो हैं इकतीस सौ तेईस अभ्यर्थी पहुंचे थे। इस तरह से लगातार प्रत्येक कॉउंसलिंग में स्टूडेंट जो है ना पहुंच नहीं पा रहे हैं। तो वैसे स्टूडेंट जो कॉउंसलिंग में किसी ना किसी कारण से छूट गए हैं तो आप सभी के लिए ये अंतिम मौका है। दोस्तों आप सभी जो हैं जाकर अपना कॉउंसलिंग करा ले। सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको लेकर जाना है, मैट्रिक से लेकर ग्रेजुएशन तक का मार्कशीट और ओरिजिनल लेकर जाना है। अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं है तो प्रोविजनल भी लेकर जा सकते हैं। फ़ोटो आपको एक लेकर जाना है, लेकिन आप दो तीन रख लेंगे फ़ोटो। सारे डॉक्यूमेंट्स का फ़ोटो स्टेट करा लेंगे। उसके बाद वहाँ पे जाएंगे तो आपको दो फॉर्म मिलेगा, आप उस फॉर्म को फिलअप करेंगे, उसी पर फ़ोटो चिपकाएंगे और आप सभी जो है कॉउंसलिंग में बैठेंगे। सारे फ़ोटो स्टेट को आपको सेल्फ अटेस्टेड करके वहाँ पे सबमिट करना है और सारे डॉक्यूमेंट्स को वो लोग वेरीफाई करेंगे और वेरीफाई करने के बाद आपको फाइनल की एक लेटर वहाँ से मिलेगा कि आपका कॉउंसलिंग हो गया, कंफर्मेशन हो गया है एडमिशन के लिए। और आप सभी का एक हज़ार रुपया जो फ़ी पेमेंट करना है एक मई से लेकर आप सभी जो है पेमेंट कर सकते हैं। आप आपके अपने रोल नंबर के हिसाब से डेट जो है वो लोग बताएंगे।
तो आप लोग जो हैं एक मई के बाद जो है पेमेंट कर सकते हैं। ऐसे ऑफिशियली अपडेट बहुत जल्द आप लोगों के लिए आ जाएगी, फिर आप लोग जो है पेमेंट कर लेंगे। तो दोस्तों ये है पूरी अपडेट कॉउंसलिंग से संबंधित। जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है आप लोग जो है कॉउंसलिंग करा सकते हैं। कॉउंसलिंग जो हो रही है पटना के ज्ञान भवन में हो रही है और सुबह के 10 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक कॉउंसलिंग हो रही है। तो दोस्तों ये है अपडेट इस वीडियो में कि आप लोग का कॉउंसलिंग अगर छूट गया है तो आप लोग जाइए और कॉउंसलिंग करा लीजिए, नहीं तो दोबारा मौका आप लोगों को नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों ये है अपडेट। और दोस्तों कोई भी मन में प्रश्न हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। साथ में दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए।